नमस्कार दोस्तों, StudyIQ में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है डॉक्टर महिपाल सिंह राठौड़ और आज इस वीडियो में मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा Rajya Sabha के इलेक्शंस के बारे में। टू बी स्पेसिफिक, Rajya Sabha में जो वोटिंग होती है चुनावों के दौरान वो किस प्रकार से होती है, क्या उसका प्रोसेस है। थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स प्रोसेस है, आम चुनाव की तरह नहीं होता है लोकसभा या विधानसभा की तरह, जहां पर आप और हम यानी कि आम नागरिक जाते हैं, एक बटन दबाते हैं और हमारा वोट किसी एक प्रत्याशी को मिलता है। ऐसा सिस्टम Rajya Sabha में मौजूद नहीं है। तो क्या डिफरेंस है, क्या ये सीक्रेट बैलेट है, क्या ये ओपन बैलेट है, इस प्रकार के सभी सवालों के जवाब आपको इस वीडियो में मिल जाएंगे। चार दिन पहले उन्नीस जून को ही Rajya Sabha की कुछ सीटों के लिए चुनाव हुए थे। उन्नीस सीट के ये चुनाव थे और मार्च में एक्चुअली ये चुनाव होने वाले थे, लेकिन कोविड नाइन्टीन के कारण इन्हें डिले किया गया और अब जून में जाकर इलेक्शंस हुए हैं। चुनाव होने थे इकसठ सदस्यों के लिए, लेकिन बयालीस सदस्य तो बिना किसी चुनाव के अनअपोज्ड चुन लिए गए, जो बहुत ही अच्छी बात है हमारी डेमोक्रेसी के लिए कि इलेक्शंस की जरूरत ही नहीं पड़ी, केवल एक प्रत्याशी खड़ा हुआ था और उसी को चुन लिया गया। लेकिन उन्नीस सीटें ऐसी थी जहां पर एक से ज्यादा प्रत्याशी थे और इसीलिए वहां पर चुनाव करवाने पड़े। इस चुनाव से संबंधित कुछ इंटरेस्टिंग न्यूज़ भी देखने को मिली, जैसे मध्य प्रदेश में एक कांग्रेस एमएलए पूरा पीपीई किट पहनकर वोट डालने आए थे, क्योंकि ये कोविड पीड़ित हैं इस वक्त, लेकिन वोट डालने की अपॉर्चुनिटी इन्होंने नहीं छोड़ी। आगे बढ़ने से पहले आपको बताना चाहता हूं कि अगर आप मुझसे सोशल मीडिया पर जुड़ना चाहते हैं तो मुझे ट्विटर, इंस्टाग्राम या फेसबुक पर इन आईडीज़ पर फॉलो कर सकते हैं। मेरे सभी लेक्चर्स के अपडेट्स आपको यहाँ प्राप्त हो जाएंगे और इस टेलीग्राम चैनल पर आप पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। अब इस वीडियो में मैं आपको Rajya Sabha के मेंबर्स के चुनाव के बारे में तो बता रहा हूं, लेकिन Rajya Sabha के पावर्स क्या होते हैं, उसको क्यों बनाया गया है, क्या उसके पीछे रीजंस हैं, साथ ही साथ वहां पर काम कैसे होता है, बिल्स किस प्रकार से पास होते हैं, ये सब जानकारियां आपको अगर जाननी है तो आप मेरे द्वारा बनाए गए पॉलिटी लेक्चर्स को देख सकते हैं in the UPSC smart course of StudyIQ, जो उपलब्ध है हमारी ऐप पर। गूगल प्ले स्टोर से StudyIQ ऐप को डाउनलोड कीजिए और इस कोर्स पर ईएमआई ऑप्शन भी अवेलेबल है। तो Rajya Sabha के मेंबर्स को चुनता कौन है? इन्हें चुनते हैं राज्यों की विधानसभा के सदस्य, only the members of the state legislative assembly. याद रखिएगा, लेजिस्लेटिव काउंसिल भी नहीं, केवल लेजिस्लेटिव असेंबली यानी विधानसभा, ना कि विधान परिषद। तो विधानसभा के जो सदस्य हैं वो Rajya Sabha के सदस्यों को चुनते हैं और Rajya Sabha में प्रत्येक सदस्य का छह साल का कार्यकाल होता है और हर दो साल में चुनाव हो जाते हैं। Rajya Sabha की मैक्सिमम स्ट्रेंथ दो सौ पचास हो सकती है, लेकिन इस वक्त स्ट्रेंथ है दो सौ पैंतालीस। इनमें से बारह सदस्य तो होते हैं नॉमिनेटेड, जो science, arts, literature, social service जैसे फील्ड से आते हैं, जैसे कि इस वक्त जो भारत की फेमस बॉक्सर हैं, रेसलर हैं, एम सी मैरी कॉम, वो एक नॉमिनेटेड Rajya Sabha सदस्य हैं। तो इन बारह को आप हटा दो तो पीछे दो सौ पैंतालीस में से बारह माइनस करो तो आएगा दो सौ तैंतीस। अब Rajya Sabha में राज्य और यूनियन टेरिटरीज से चुनकर आने वाले दो सौ तैंतीस सदस्य होते हैं, तो इसका आप एक तिहाई कर लोगे तो ये आता है अप्रॉक्सीमेटली बहत्तर। इसीलिए आप देखोगे साठ से सत्तर के बीच में सीट्स होती हैं जिन पर इलेक्शंस हर दो साल में आ जाते हैं। नंबर थोड़ा सा वेरी करता है due to death, resignation and some other political exigencies. अब अगर किसी सदस्य की कार्यकाल के दौरान मृत्यु हो जाए तो क्या होता है, तो बाईपोल कराया जाता है और बाईपोल में जो चुनकर आता है वो नए छः साल का टर्म शुरू नहीं करेगा, बल्कि जो मृत Rajya Sabha सदस्य था उसके बचे हुए कार्यकाल को पूरा करेगा। मान लो किसी एमपी की डेथ हो जाती है in two years after being elected, तो जो नया बाईपोल से चुनकर आने वाला सदस्य है वो चार साल का कार्यकाल पूरा करेगा और उसके बाद फिर से उसकी सीट जाएगी री इलेक्शन के लिए। Rajya Sabha की मैक्सिमम स्ट्रेंथ 250 है, लेकिन इस वक्त 245 की स्ट्रेंथ रखी गई है। पांच सीटें हमने रख रखी हैं खाली। कल को अगर अक्साई चिन पीओके वाला एरिया हमारे पास आ जाता है तो उन्हें भी तो रिप्रेजेंटेशन देना पड़ेगा, तो इसीलिए कुछ एक्स्ट्रा हमेशा प्रोविजन हम रखते हैं। अब 250 में से 238 यूनियन टेरिटरीज और स्टेट के सदस्य होते हैं। इन 245 में से 12 members तो नॉमिनेटेड होते हैं from the fields of science, arts, literature and social service. तो 245 माइनस 13 इज 233। तो प्रोविजन है 238 का, लेकिन इस वक्त 233 members हैं जो इलेक्ट होकर आते हैं लेजिस्लेटिव असेंबलीज से। हमारा फोर्थ शेड्यूल सीटों के एलोकेशंस के बारे में बात करता है कि किस राज्य को, किस यूनियन टेरिटरी को कितनी सीट्स मिलेंगी, और ये पॉपुलेशन के आधार पर किया जाता है। दिल्ली और पुडुचेरी दो ऐसे यूनियन टेरिटरीज हैं जहां पर लेजिस्लेटिव असेंबली मौजूद है, यानी विधानसभा मौजूद है, इसीलिए यहाँ से भी Rajya Sabha सांसद चुनकर आते हैं। जम्मू कश्मीर अब एक नया यूनियन टेरिटरी बन जाएगा जिसमें विधानसभा होगी, लेकिन अभी तक विधानसभा वहाँ पर गठित नहीं हुई है, चुनाव हुए नहीं है, तो इसीलिए अभी तक हम ये नहीं कह सकते कि यहाँ पर जम्मू कश्मीर यूनियन टेरिटरी से कोई Rajya Sabha सांसद आया है। हाँ, जो पुराने सांसद चल रहे हैं, जब जम्मू कश्मीर एक स्टेट था, वो अभी भी कंटिन्यू कर रहे हैं, ओके, बट भविष्य में तीन यूनियन टेरिटरी हो जाएंगी जहां से Rajya Sabha सांसद चुनकर आते हैं। इस वक्त Rajya Sabha में डेप्यूटी चेयरमैन कौन है, लीडर ऑफ द हाउस कौन है, ये सब बातें आपको पता होनी चाहिए, नाम याद रखिएगा, डायरेक्टली पूछ लिए जाते हैं एग्जाम्स में। तो हरिवंश नारायण सिंह इस वक्त डेप्यूटी चेयरमैन है, Thawarchand Gehlot is the leader of the house and leader of opposition is Ghulam Nabi Azad. I hope आप सभी को ये पता होगी बात कि चेयरमैन तो वाइस प्रेसिडेंट होते हैं, that is Shri M Venkaiah Naidu. Rajya Sabha election से पहले ही अमूमन हर राज्य में हमें मालूम होता है कि इस पार्टी की इतनी सीट्स हैं, इसीलिए इसको इतनी Rajya Sabha सीट प्राप्त होंगी। लेकिन जहाँ पर बहुत ही क्लोज कॉन्टेस्ट है वहाँ पर अमूमन नंबर्स काफ़ी क्लोज होते हैं, तो इसीलिए वहाँ पर इलेक्शन थोड़े से इंटरेस्टिंग हो जाते हैं। Rajya Sabha का जो इलेक्शन है it is done by single transferable vote and on the principle of proportional representation. अब Rajya Sabha इलेक्शन के प्रोसेस को मैं एक एग्जांपल के साथ समझाऊंगा। तो मुझे कोई स्टेट चूज करना था, मैंने अपना गृह राज्य चूज कर लिया है राजस्थान। राजस्थान में है 200 सीट्स इन दी विधानसभा, 200 एमएलए होते हैं। अब राजस्थान में अभी 19 जून को तीन सीटों के लिए चुनाव था, तीन सीटें खाली थी, टोटल राजस्थान से 10 Rajya Sabha सीट हैं, तो वन थर्ड खाली हो गई, वन थर्ड के लिए इलेक्शन था। तो 200 को हम बेस फिगर मानकर आगे कैलकुलेशन करेंगे। तो होता क्या है कि इन 200 एमएलएस को वोट करना है तीन सदस्यों को चुनने के लिए। अब राजस्थान में इस वक्त कांग्रेस जिसकी सरकार है उसके और उसके सहयोगियों के मिलाकर 124 एमएलएज हैं और ऑपोजिशन में बीजेपी है, बीजेपी के पास टोटल 76 एमएलएज की स्ट्रेंथ है। तो अगर आप इसे डिवाइड करोगे तो आप देखोगे 124 बाय 200 इज 62%। तो यानी कि दो तिहाई सीटें पहले से हमें मालूम है कि कांग्रेस जीत जाएगी, तो यानी कि तीन सीटें उसमें से दो सीट कांग्रेस की आनी लगभग तय होती हैं, अनटिल अनलेस कांग्रेस के विधायक भाजपा वाले कैंडिडेट के लिए वोटिंग ना कर दें। और अभी यही हुआ है कि दो सीट पर कांग्रेस के Rajya Sabha एमपी इलेक्ट हुए हैं और एक सीट पर भाजपा और उसके समर जो उसके समर्थन में पार्टीज हैं उनका कैंडिडेट इलेक्ट हुआ है। अब एक्चुअल इलेक्शन होता कैसे है? यहाँ पर कोई ईवीएम नहीं होती है, अभी भी बैलेट पेपर पर वोटिंग होती है। तो इस प्रकार का बैलेट पेपर होता है और इस बैलेट पेपर में आपसे प्रेफरेंसेस मांगी जाती हैं। तो जैसे कि ए, बी, सी, डी और ई, मान लो पांच लोग चुनाव में खड़े हुए हैं, सीटें कितनी हैं राजस्थान में? तीन। अब हर एमएलए को ऐसा बैलेट पेपर दिया जाएगा और उसको बोला जाएगा कि आप अपनी फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, फोर्थ और फिफ्थ प्रेफरेंस मार्क कीजिए। एक बार के लिए मान लो कि बी कांग्रेस का कैंडिडेट है तो सभी कांग्रेस एमएलए को कहा जाएगा कि आपको फर्स्ट प्रेफरेंस इन्हें मार्क करना है, तो नंबर वन इनके नाम के आगे लिखा जाएगा। सी भी कांग्रेस का कैंडिडेट है तो इनके नाम के आगे टू लिखा जाएगा और थर्ड जो है वो नॉन कांग्रेस है या बीजेपी है तो इनके नाम के आगे थ्री, फोर या फाइव उस तरह से प्रेफरेंस नंबर लिखे जाएंगे। तो सोचो कि वन, टू, थ्री, फोर, फाइव इस तरह से हर व्यक्ति को, हर एमएलए को बैलेट पेपर दिया गया। और ये जो बैलेट्स हैं इन्हें ये कहलाते हैं फर्स्ट राउंड बैलेट, तो इनकी काउंटिंग करी जाएगी। अब यहाँ पर एक फॉर्मूला है, फॉर्मूले को ध्यान से समझना। राजस्थान में कितनी सीट होती हैं? 200। इसमें आप डिवाइड कीजिए कि कितनी सीट पर चुनाव होना है, तो यहाँ पर तीन सीटों पर चुनाव था, इसमें कर दो प्लस वन, तो ये हो जाएगा two hundred by four that is fifty plus one is equal to fifty one. तो इतनी सीट्स या फिर इतने एमएलए हर Rajya Sabha के उम्मीदवार को चाहिए जीतने के लिए। तो अगर 51 है और फिर यहाँ पर हर वोटर का वैल्यू कितना होता है, 100 पॉइंट्स होता है, तो 5100 पॉइंट्स अगर किसी Rajya Sabha उम्मीदवार को मिल जाते हैं तो वो ये चुनाव जीत जाएगा। तो मान लो कि ये बैलेट पेपर है, राउंड वन के अंदर ही कैंडिडेट नंबर बी को 52 सदस्यों ने फर्स्ट प्रेफरेंस मार्क कर दिया, यानी उसके नाम के आगे नंबर वन लिख दिया, तो इसके पास सीधे 5200 पॉइंट्स आ जाएंगे नंबर बी व्यक्ति के पास और ये Rajya Sabha सांसद चुन लिया जाएगा। तो इस प्रकार से बी तो इलेक्ट हो चुके हैं, लेकिन अब बाकी चारों में से किसी को 5100 पॉइंट्स नहीं मिले तो फिर क्या होगा, सेकेंड राउंड की काउंटिंग होगी। और इसमें क्या होगा, सबसे पहले जो लास्ट पे आया था, यानी जो फिफ्थ नंबर पे था जिसे सबसे कम नंबर मिले थे, उसके वोट्स को हटा दिया जाएगा और वो रीडिस्ट्रीब्यूट कर दिए जाएंगे बाकी तीनों में। तो सोचो ई को हमने ओमिट कर दिया, तो अब क्या बचे, ए, सी और डी। तो बी इलेक्ट हो चुके हैं, E is out of the race. Okay, तो अब ए, सी और डी में ई के वोट्स को डिस्ट्रीब्यूट कर दिया जाएगा अकॉर्डिंग टू their preference. तो अगर किसी की सेकंड प्रेफरेंस थी सी, तो यहाँ पे सी को मिल जाएगा अब नंबर वन का स्लॉट, और अगर किसी की फर्स्ट प्रेफरेंस थी ए, तो यहाँ पर उसको नंबर वन का स्लॉट मिल मिल जाएगा, फर्स्ट प्रेफरेंस मार्क कर दी जाएगी। और इस तरह से सेकंड राउंड की काउंटिंग होगी। तो अब जो राउंड वन के वोट थे जो ए को मिले थे, उसमें राउंड टू के वोट भी जोड़ दो, और अब अगर फिफ्टी वन हंड्रेड पॉइंट्स मिल जाते हैं तो ए इलेक्ट हो जाएगा। तो इस तरह से दो इलेक्ट हो गए। अब इसी राउंड में अगर सी को भी फिफ्टी वन हंड्रेड मिल जाते हैं तो यहीं पर सी भी Rajya Sabha सदस्य बन जाएंगे और सेकंड राउंड के बाद वोटिंग काउंट नहीं होगी। लेकिन अगर सी और डी के अंदर भी फिफ्टी वन हंड्रेड किसी को नहीं मिलते हैं तो राउंड थ्री होगा, और इसी प्रकार से ये प्रोसेस आगे चलता रहता है। आमतौर पर दो राउंड के अंदर नतीजे आ जाते हैं, बहुत रेयरली होता है कि तीन या चार राउंड तक जाना पड़ता है। बाकी बड़े स्टेट्स में कभी कभी जाना पड़ सकता है, जैसे उत्तर प्रदेश हो गया, बिहार हो गया। बाकी छोटे स्टेट्स में जनरली दो राउंड में रिजल्ट आ ही जाता है।
फिर एक और इंपॉर्टेंट बात है ओपन बैलेट। Rajya Sabha का जो बैलेट है वो ना तो सीक्रेट है और ना ही पूरी तरह से ओपन है। ये बात बहुत ही इंपॉर्टेंट है, UPSC इसको एमसीक्यू में पूछ सकता है, इसीलिए इसको पॉइंट को अच्छे से याद रखना। लिमिटेड फॉर्म ऑफ ओपननेस यहाँ पर देखी जाती है। ओपन का मतलब ये नहीं कि पूरी दुनिया के सामने एमएलएस दिखा के डालते हैं कि हम इसको वोट दे रहे हैं, लेकिन क्रॉस वोटिंग ना हो, भ्रष्टाचार ना हो, इसीलिए ये प्रावधान रखा गया है कि जो भी आप वोट डालते हैं आप अपने पार्टी के ऑथोराइज्ड एजेंट को दिखाकर डालेंगे कि हाँ आपने फर्स्ट सेकंड चॉइसेस अपने पार्टी के अनुसार मार्क करी है। तो दोनों पार्टीज या तीनों पार्टीज का एक एक सदस्य वोटिंग बूथ के सामने बैठा रहता है और हर एमएलए अपनी बैलेट पेपर को डब्बे में डालने से पहले उस पार्टी एजेंट को ही दिखाता है कि देख लो मैंने सही से मार्क किया है, जो पार्टी ने कहा है उसी अनुसार मैं वोटिंग कर रहा हूँ। ओके, लेकिन अगर किसी और पार्टी के कैंडिडेट के लिए भी वोट कर देते हो तो उसके खिलाफ विधानसभा में कोई कार्रवाई नहीं करी जा सकती। पार्टीज अपने स्तर पर अनुशासनात्मक कार्रवाई कर सकती हैं, लेकिन ऑफिशियली विधानसभा कोई कार्रवाई नहीं कर सकती, क्योंकि हर एमएलए को अधिकार है, वो चाहे जिसे वोट दे सकता है। इसी के साथ ये लेक्चर समाप्त होता है। Thank you very much for watching this. Have a great day.